तुडेयो वी लान स्टैंडर्ड पॉर्थ चैप्टर नंबर सीक्स का सेगड पार्ट, फॉस्ट पार्ट क्या था। फॉस्ट पार्ट में कुछ ऐसा था कि फॉस्ट पोयम थी, पोयम में क्या आया था। चुचार चुएं होते वो क्या खाने जाते मुरभबा खाने जाते और एक स्टोरी भी थी क्या स्टोरी थी अम्रूत काका नो परवर्ड अब आगे देखते क्या है अब दूकानों ना बोड जूओ त्याँ शूम अब तुछे ते लखो आपको क्या दिया है यह जो आप बेर्स दिये बोड़ बेनर्स, तो आपको देखना है और वहां पे क्यां प्यां मिलता है वो लिखना है फिर मुगदाड और तेल, बाजरी, जार और खांड. दुकांदार नुन नाम, शॉप के पर का नाम क्या है? स्रुजन वी पटेल. नेक्स्ट देखते हैं क्या है? राजर स्री मोबेल. राजर स्री. दरेक कंप्री ना नवा जुना मोबेल, मोबेल ना कवर, गलास मल शे, नवा सिम कार्ड मल शे, रिचार्ज करिया पमावशे. संपर्क, सुर्य प्रकाश परमार, मोबेल नंबर. टेन टेम्ट टूई है, पूरा टू वाला नंबर है. आज दुकान मश्वूम और से, यहां पर क्या क्या मिलेगा? तो नई और पुराने मोबेल, तो हम क्या लिखेंगे? मोबेल, सीम कार्ड, फिर मोबेल का वर, मोबेल का चार्जर, फिर हैंड्स फ्री, इयरफॉन, फिर ग्लास, मोबेल के ग्लास, और लास्ट में क्या है, दुकानदार नों नाम, वहां क्या जो शॉप के पर है, उसका नाम क्या है, सूरिया प्रकाश, पर्मार, सूरिया प्रकाश, पर्मार, और उसका मोबेल नंबर क्या है, टेन जो है, नंबर, वो टेन, नंबर क्या है, टूई है नेक्स क्या है कृष्णा स्वीट माट मोती चुरलाडू मोहन्था, रसगुला, काजु कत्री जलेबी, पेंडा, मुथुरा पेंडा माओ, बर्फी, काजु बर्फी श्रिकांड, प्रसंगना ओर्डर लेवा माओशे संपर्क नंबर ये दिया है अब आप इसमें देख सकते हो कि संपर्क, मतलब कि जो श्रॉप के पर है, उसका नाम दिया ही नहीं है तो यहाँ पे आप अपने आप लिख सकते हो तो किसी का भी नाम लिख दो तो हम क्या लिखेंगे कि कोई भी मतलब कि किसी का भी आप नाम लिख सकते हैं यहाँ पर आपको कोई नाम दिया नहीं है तो क्या लिखेंगे माथूर भाई पेंडा वाड़ा लिख दिया अब देखते आगे क्या है शू मरसे इस शौप में क्या क्या आपको मिलेगा तो लाड़ू, मोहन्थार, रसगुला, काजु कत्री, चलेबी और लास्ट पेंडा दुकानदार नूना ममने क्या रखा नाम माथूर भाई पेंडा वाड़ा लास्ट क्या है बार भी बेकरी बेकरी का है वाँ पे क्या है क्या मिलेगा ब्रेड, पाउं, टोस्ट, केंडी, चेली टोफी, आइस क्रीम, क्रीम रोल, केक, नान खटाए अब यहाँ पे आपको मोबैल नंबर नहीं दिया है तुम क्या लिखेंगे नाइन मिल गया मोबैल नंबर अब वाँ पे मिलेगा क्या क्या आपको तो वो भी लिख देते हैं ब्रेड, पाउं, केक, टोस्ट, केंडी, और जेली टोफी दुकान दर नाम शौप के पर का नाम क्या है तुरुशा टोपी वाड़ा और उसका लास्ट में मोबैल नंबर आपको दिया है जो आमने यहाँ पे वे सही लिख दिया नेवे अन क्या है जब दुकान दर बन सो तो तमारी दुकान मख़ी वस्तोह राकष्यों अब यह जो आपको अपने आप बनाना है कि अगर आप शॉप cawe क्या इसमें आपको क्या करने कि स्टेशनरी जो चीज़े वाद पैंसिल नौटबुक्स कोलर वह सब कुछ रखना है तो आपको यहां पे नीचे निसदे आपकी ट्रॉब करना है तो उसमें भी आपक्या करोगे स्टेशनरी रिलेटट़ चीज़े रखोगे शाक बाजिना दुकांदारनी चिठी इसमें कुछ ऐसा है कि आपको पूरी क्या बनाने चीट बनाने कि अगर वेसिटेबल लेने जाओगे तो उसमें क्या क्या लिख होगे तो उसमें यहां पे आपको आगे लिखा है और नेचे जो ब्लेंग दिएवापको अपने आप प्रूट में आते हैं लेकिन आप लेरें कहा पर जाओगे वेजिटेबल मार्केट ही जाओगे तो क्या है को बीज बटाका डूंगली मेथी भाजी सवानी भाजी अब यह जो आपको लिखके दिये इसमें आपको और एक्स्रा जो चीजे और एड करनी है तो क्या हम दूद्धी टामेटा फिर गाजर केप्सिकम और बीट फिर फरसाण ना दुकांडार नी चिठ्थियों तो वो लिख देते क्या क्या इसमें लिखाये चवानू तिकी सेव मोली सेव बरफी पेंडा फाफडा अगाठिया जलीबी सोन पप्रिका जुकत्री मोहन था इतना लिखाय है और आगे के चार आपको लिखने हैं अब यह आगे के जो लिखनें उसमें क्या है यह फरसान की शॉए तो इसमें लडू भी होंगे तो लिखेंगे लडू फिर फाक्ति जो छोटी आती है वो फिर जो मतलब की जो कठोड वो मॉग चना वो सब कुछ आता है उन सब के उन सब का भी चेवड आयता है तो क्या लिखेंगे कठोड़नों चवानों और लास्ट में क्या लिखेंगे सुतर फेनी स्टेशनरी में क्या खोगा तो सोपेज नी नोट बुक बस सोपेज नी नोट बुक लॉंग बुक वारता नी चोपड़ी चित्रकड़ा स्केच बुक पैंसिल बॉल पैन स्केच पैन मिनिया कलर वाटर कलर फुटपटे कमपास बॉक्स कूल बेग अब आपको तीन लिखने त इस ग्रिव स्टिक गं श्टिक स्टिक तो गुंदर स्टेपलर इस और स्टेपलर पिन तो स्टेपलर पिन लिखो या फिर उसकी जगे पर कौई और चीज्ज लिख दो जैसे की स्केल ने ऑस दो आकि एक क्या लिखेंगे शापनर मुजरादु में क्या बोलेंगे संचो अम्रुद काकानो परवत पकरो फरीवाद इतेमा आता नाम लखो मुटे थी वाँचो क्या करना है कि अम्रुद काकानो परवत ये जो स्टोरी थी उसमें जो नाम आ रहे थे वो सब आपको लिखने है तो चले लिखते हो रश्वर्जन आ गया है तो आगे क्या है प्रुथ्वी पूर फिर आरियन तुरूप्ति और अर्षद भाई शक्रा भाई चंद्रकांत पार्थेश भाई और दर्षनाबेन अब यह कहा है श्रूतलेखन सुधर यहां पर दिया है कि आशिरवाद तो यहां पर रों होगा और यहां पर राइट होगा यहां पर रों इस टेप तो क्या लिखेंगे हम रो कारवाड़ा मतलब मैंने आपको बताए कि प्रुत्वी तो उसमें रो आया आरियन तो उसमें रो आया तो उसे क्या बोलते हैं रो कारवाड़ा शब्दो तो जैवे से ही क्या प्रकाश तो प्रकाश अब इसका राइट क्या होगा प्रकाश फिर व्रुक्ष तो व्रुक्ष वरुक्ष एसे हुआ और इसके जगे पर हमें व्रुक्ष लिखना है तो क्या आएगा एसे व्रुक्ष फिर तर्म तो तर्म एसे नहीं आएगा क्यसे आएगा तर्म फिर आरियन तो एसे नहीं आएगा कैसे आएगा आरियन ते चार वर्ट जो मैंने लिखवाए है इस तरह आपको यहां पर लिखने है ऐसे ही कोई अलग वर्ट लास्ट क्वेशन बंकोई लखेला वाक्यों पर मुरब्बो पड़ियो तेना ते वाक्यों फरी लखवामा मदद करो बंकोई जो प्रॉब्लम क्या हुआ कि उसके जो सेंटेंस है उसके उपर क्या गिर गया जो मुरब्बा था गिर गया तो उससे वही सेंटेंस दूसरी बार लिखने में हेल्प करो उसका हमवक है तो क्या करना है आपको कि यहीं सेंटेंस आपको यहां पर दूसरी बार लिखने लेकिन इसमें से देखके वही सेंटेंस लिखने, लेकिन यहाँपे, क्या यह सब डॉट जो यूह क्यां गीरा हैता आपको क्या गीरा है, मुरब्बा गीर गिर गया तौई आपको क्या करने हैं, हो सेंटेंस दो श्रीवार लिखने है फस्ट गोवर्दन काका नवो बड़ लाविया कृती काये काची केरी कापी शर्मन स्टेज पर शर्माई गयो शर्मिस्ठा शाक्र समारे छे प्रुथ्वीना पप्पा निवरुथ थया महर्शी मंगलवारे मोर्बीमा मलियो अब यह जो सब सेंटेंस हो आपको यहां पर फिर से लिखने है